नमस्कार, ANAADI TV के खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रभु पटेरिया। तो आइए हम बात करते हैं अब तक की सबसे बड़ी खबर से। और बड़ी खबर यह है कि मध्य प्रदेश सरकार ने EOW को जो काले धन मामले में जांच के निर्देश दिए थे, उसको लेकर EOW ने एक बड़ा खेल कर दिया है। EOW को जो रिपोर्ट भेजी गई थी उसमें नामजद अधिकारियों के नाम थे, लेकिन EOW ने अज्ञात के खिलाफ ये मामला दर्ज किया है। हम जिन तीन अफसरों के नाम थे उनमें तीन आईपीएस अफसर हैं जिनके खिलाफ सीबीडीटी ने अपनी जांच में पाया था कि उनने काले धन का लेन देन किया है चुनाव के लिए फायदा पहुंचाने के लिए, और एक एसपीएस अफसर का नाम था। तो ये जो एक बड़ी खबर है हम उस पर बात करने जा रहे हैं और अभी तक की ये सबसे बड़ी खबर है। मध्य प्रदेश सरकार के निर्देश के बावजूद EOW ने अपने स्तर पर जांच में खेल कर दिया है। ब्लैक मनी मामले में EOW ने एक बड़ा खेल कर लिया है। उसने प्रारंभिक जांच तो शुरू कर दी है, लेकिन तीन आईपीएस अफसर और राज्य पुलिस सेवा के एक अफसर को अभी तक नामजद नहीं किया। यानी उसने जो पी काटी है उसमें अज्ञात आरोपियों के खिलाफ दर्ज किया है, जबकि चुनाव आयोग ने चारों अफसरों को नामजद आरोपी बनाते हुए एफआईआर दर्ज करने के स्पष्ट निर्देश दिए थे। अब यह किसके इशारे पर क्यों किया है, किसे बचाया जा रहा है, कांग्रेस नेताओं को या फिर अफसरों को, यह बड़े सवाल उठ रहे हैं। लेकिन इससे इतना तो साफ हो ही हो गया है कि चुनाव आयोग और सीबीडीटी को धोखा देने के लिए यह पटकथा लिखी गई है, ताकि 5 जनवरी को मुख्य सचिव इकबाल सिंह बैंस और एसीएस होम राजेश राजोरा जब आयोग के सामने पेश हों तो बता सकें कि आपके निर्देश पर अमल करते हुए EOW को जांच दे दी गई है। तो आइए हम इस मसले को समझने की कोशिश करते हैं। इस खबर पर और चर्चा करेंगे। स्टूडियो से हमारे साथ जुड़ रहे हैं ANAADI TV के पॉलिटिकल एडिटर मनोज वर्मा और ब्यूरो हेड ब्रजेश चौकसे। ब्रजेश चौकसे जी, आज से कुछ दिन पहले ही हम कहें कि 31 दिसंबर को आपने एक खबर ब्रेक की थी इसी ANAADI TV पर कि राज्य सरकार ने अंततः EOW को जांच के लिए चिट्ठी लिख दी है। EOW को राज्य सरकार ने इस सीबीडीटी का जो मामला था इसकी जांच सौंपने के निर्देश दे दिए थे और उसके बाद एफआईआर दर्ज करने का जो मामला था उसको लेकर ये बड़ा खुलासा ANAADI TV फिर करने जा रहा है कि जिन अफसरों के नाम उस जांच रिपोर्ट में लिखे गए हैं उनको बचाने की कोशिश की जा रही है, उनके नाम के साथ एफआईआर नहीं काटी गई, जो प्रारंभिक जांच दर्ज की गई है वो अज्ञात लोगों के खिलाफ दर्ज की गई। तो ऐसा अज्ञात इसमें क्या है ब्रजेश जी?
देखिए प्रभु जी, जब प्राथमिक जांच होती है तो उसमें जब आपके पास प्रमाण नहीं होते हैं या कोई सबूत नहीं होते हैं तब आप भी दर्ज करते हो अज्ञात लोगों को, जिनके बारे में आपको पता ही नहीं है कि किसने ये घोटाला किया है, किसके खिलाफ हम जांच कर रहे हैं। लेकिन सीबीआई से लेके EOW तक पहले भी नामित करती रही हैं प्राथमिक जांच में। प्रारंभिक जो जांच करते हैं उसमें जिन लोगों के प्रारंभिक जांच में जैसे प्रमाण आए हैं, सीबीडीटी की रिपोर्ट आई है जो कि स्पष्ट निर्देशों के साथ जीएडी ने भेजी है उनके पास से, सक्षम अधिकारियों से, सक्षम विभाग से हमने इसकी अनुमति ले ली है। उसके बाद ये पूरी की पूरी रिपोर्ट जैसी आई है वैसी आपके पास भेज रहे हैं। उस रिपोर्ट में चुनाव आयोग ने स्पष्ट कहा था कि ये चार अधिकारी हैं, इनके क्रिमिनल ऑफेंस आए हैं सामने, इनके खिलाफ प्रमाण हैं, इन पर एफआईआर दर्ज कर जांच की जाए कि आगे कौन-कौन लोग इसमें इन्वॉल्व हैं। तो पी जो दर्ज होना चाहिए थी कायदे से उसमें ही इन अधिकारियों के नाम हो आ जाना चाहिए थे, चारों अधिकारियों के, और फिर इसके बाद उनको बाकायदा नोटिस जारी होता, उनसे स्पष्टीकरण लिया जाता। अब EOW ने इसमें एक खेल कर दिया है कि किसी का नाम ही नहीं लिया। इसके लिए वो कह सकते, कह रही है EOW के भाई उनका नाम लेंगे अधिकारियों का, तो बाकी के चौंसठ लोगों के भी नाम है नेताओं के। तो चौंसठ लोगों के बारे में आयोग के कोई स्पष्ट निर्देश नहीं थे, सीबीडीटी रिपोर्ट में उनके नाम जरूर थे, उसी की जांच करना थी आयोग EOW को, लेकिन इन्होंने इसमें किसी को नामित नहीं किया। नए सिरे से जांच करेगी, जो प्रमाण है उसका कोई मूल्य नहीं रहा इसकी तरह इसे एक तरह से कि अब EOW जो जांच करेगी उसमें जो नाम आएंगे या उसमें जो प्रमाण मिलेंगे उसके आधार पर कार्रवाई करेगी। जबकि सक्षम स्तर पर उसकी जांच हुई है, इनकम टैक्स एक लीगल सेल है केंद्र सरकार की है, उस पर कभी भी कोई सवाल नहीं उठते, उसकी रिपोर्ट पे पहले भी कार्रवाइयां होती रही हैं। यहाँ ये सबसे बड़ा सवाल ये है प्रभु जी कि किसको बचाया जा रहा है, कांग्रेस नेताओं को या अफसरों को?
जी।
तो EOW ने अपने अफसरों को बचाने के लिए पूरा खेल रचा है कि आप कह दीजिए, चुनाव आयोग को रिपोर्ट दे दीजिए कि हमने EOW को सौंप दिया है और वो जांच कर रहे हैं और आगे की कार्रवाई होगी। इसलिए इसको ढीले तरीके से आगे बढ़ाया जा रहा है ताकि इसको दबाए रखा जा सके, जांच के नाम पे उलझाया जा सके, जैसे कि पहले भी कई मामले ठंडे बस्ते में चले गए।
मनोज जी, जो ब्रजेश जी कह रहे हैं कि अधिकारियों को बचाने की कोशिश EOW करती हुई दिखाई दे रही इस पूरे मामले में, और सबसे बड़ी बात यह है कि यदि सीबीडीटी की रिपोर्ट को एक तरीके से वो नकार कर अपनी जांच करने जा रहे हैं, तो सीबीडीटी ने जो जांच रिपोर्ट भेजी है जो चार वॉल्यूम में है, कई पन्ना हज़ार से ज़्यादा पन्नों की रिपोर्ट है, और ख़ास बात यह है कि वो इनकम टैक्स ने जो छापे मारे थे भोपाल से लेकर दिल्ली तक, वहाँ जो कुछ भी उनको छापे के दौरान जो डायरियाँ मिली, जो व्हाट्सएप चैट्स मिले, जो लेन देन का रिकॉर्ड मिला, उसके आधार पर सीबीडीटी ने कई महीनों की मशक्कत के बाद अपनी रिपोर्ट तैयार की थी। कहा यह जाता है कि ये मामला पहले सीबीआई को देने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन राज्य सरकार का एक नियम आड़े आ गया, जिसकी वजह से इस रिपोर्ट को चुनाव आयोग के मातहत राज्य सरकार को भेजा गया है और राज्य सरकार से कहा गया है कि वो अपनी जांच कराए। तो मनोज जी, जो ब्रजेश जी कह रहे हैं कि इसको दबाने का खेल हो रहा है, कहीं ना कहीं कोशिश हो रही है अधिकारी को बचाने की, एक पक्ष तो यह है, दूसरा पक्ष ये है क्या सीबीआई भी इसी तरीके की जांच करती है? हमने अभी तक देखा है कि सीबीआई के जो भी मामले आते हैं जिसमें प्राथमिकी दर्ज कर की जाती है घोटालों में, उसमें बाकायदा नामजद दर्ज की जाती है और कुछ अज्ञात साथ में रखा जाता है कि कुछ और लोग यदि बढ़ने हैं या उनके नाम सामने निकल कर आते हैं तो उनको शामिल किया जाए, लेकिन जो भी प्राथमिक की दर्ज की जाती है वो नामजद ही होती रही है वहाँ।
प्रभु जी, इसी जांच एजेंसी की हम बात करें EOW की दो उदाहरण है। इसी हम अगर एक डेढ़ साल के अंदर देखें कि जब ई टेंडरिंग में घोटाले की बात आती है तब हम देखते हैं कि वो मामला जाता है जांच के लिए EOW को। EOW प्राथमिकी दर्ज करती है उसमें अज्ञात लोगों के खिलाफ। एसआईआरटी की रिपोर्ट आती है दिल्ली से, धीरे धीरे खुलासा होता है कि कौन कौन इसमें शामिल थे, किन के निर्देश पर ये घोटाले हुए, किन किन को फायदा हुआ। कई सारी गिरफ्तारियां होती हैं। जांच एजेंसी वही EOW है, वही अधिकारी हैं जिनके खिलाफ ये चार्जेस लग रहे हैं। अब ये उदाहरण देखिए, यही EOW है, वो चिट्ठी भी हम अपने दर्शकों को बता रहे हैं जिसमें सीबीडीटी की रिपोर्ट में खास तौर से उल्लेख है कि कैसे बी मधु कुमार बाबू ने साढ़े सात करोड़ रुपए की उनके नाम पर एंट्री मिली है और तीन चार जगह मिली है सेम एंट्री। चाहे वो हम बात करें जी मधु कुमार साढ़े बारह है और अरुण मिश्रा जो कि हाँ साढ़े सात और बाकी दो अफसर संजय माने के नाम पर तीस लाख की एंट्री है और सुशोभन बनर्जी के नाम पे पच्चीस लाख की।
साढ़े बारह करोड़ मधु कुमार बाबू के नाम पे है जी, साढ़े सात करोड़ अरुण मिश्रा
प्रतीक जोशी से लेके जो दो और तीन चार पाँच अधिक जो कल्पित हैं इसमें, उन बिल्कुल उन सब के लैपटॉप में डायरियों में सेम एंट्री है, समान, कहीं भी एक पैसे का हेरफेर नहीं है।
जी, ललित चेलानी का भी नाम है उसमें।
इसका मतलब है कि अलग-अलग जो लोग हैं इसमें जुड़े थे वो सब जगह इसकी एंट्री होती थी। सीबीडीटी चिट्ठी लिखती है, वो चिट्ठी भी हमने दर्शकों को बताई है जिसमें साफ तौर पर इन चारों का नाम रहता है और ये निर्देश होते हैं कि इन पर एफआईआर की जाए। नामजद आदेश के बाद भी अज्ञात लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की जाती है। आपको अगर लगता है कि अधिकारी निर्दोष है, आप जांच कीजिए, जांच में आप नामजद भी रखते और अगर जांच में इनको क्लीन चिट मिलती है तो आप ये वापस कर देते। लेकिन इससे साफ है कि आपकी मंशा इस मामले को लिंगर ऑन करके आगे बढ़ाने की है, इसमें जांच की आपकी मंशा नहीं है, क्योंकि ये जो चारों अफसर हैं वो कहीं ना कहीं सरकार ने उनकी पोस्टिंग कर रखी है, इनमें से कोई ना सस्पेंड हुआ ना कोई विभागीय जांच, क्योंकि जब आपने पी में इनका जहाँ नाम नहीं है तो स्वाभाविक सी तौर पर अभी हम जो टीवी पर हमारे दर्शकों को दिखा रहे हैं कि सबके नाम पर उनका नाम लिखा है, किसके नाम पर किसकी एंट्री है, किसके रिकॉर्ड में सब मिला है, तो जाहिर सी बात है कि EOW में इतनी सक्षम जांच एजेंसी कई मामले की जांच की तो उनके अफसरों को ये तो पता ही होगा कि प्राथमिकी जांच, और अगर नामजद आपके पास चिट्ठी आ रही कि इनके खिलाफ आप एफआईआर करिए तो आप उसमें एफआईआर करिए या प्राथमिक जांच करिए। इसके उलट हम देख रहे हैं माफिया के खिलाफ अभियान की बात करते हैं हम, सरकार ने कहा माफिया के खिलाफ अभियान, पुलिस जाती है, एक मकान तोड़ती है, उनने कहा इसके खिलाफ चौबीस मामले दर्ज थे।
जी।
अब वो ये नहीं बताती कि उसमें से कितनों बरी हो गया है, अभी कोई प्रेजेंट में कोई मामला है कि नहीं है, या उसका मकान लीगल है कि इनलीगल है, या उस पर कब्जा लेना चाहिए। तो जब जहाँ आपको जैसा एक्शन लेना होता है, आप अपनी सुविधा देखते हैं। आपको अगर लगता है अफसरों को बचाना है, एक और उदाहरण इसी मामले में हम देखते हैं बी मधु कुमार बाबू, जिनका एक ऑडियो आता है, ANAADI TV ने सबसे पहले दिखाया था कि कैसे वो रुपए का लेन देन करते हुए दिखते हैं, लिफाफे लेते हैं, रख लेते हैं।
हम्म।
लेकिन एडीजी लेवल के अधिकारी की जांच सौंपते हैं आप एडिशनल एसपी रैंक के अधिकारी को, उससे कई गुना नीचे के रैंक के अधिकारी को। वो एडिशनल एसपी आपके एडीजी की जांच कैसे करेगा? छः महीने उस मामले को हो जाते हैं, छः महीने में आप एक बार भी उस अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई नहीं करते हैं। नतीजा ये होता है कि दूसरी बार जब एक और एंट्री में उनका नाम आता है, फिर खबर आती है कि उनको घबराहट हो गई, हार्ट प्रेशर बढ़ गया, बीपी बढ़ गया, वो एक अस्पताल में भर्ती हो जाता है और मामला ठंडे बस्ते में चला जाता है। तो कुल मिलाकर ये कि अधिकारियों को बचाने का काम ये जांच एजेंसी कर रही है और इसमें जो अधिकारियों के नाम आ रहे हैं, तो ऐसा नहीं है कि जो बाकियों के नाम नहीं आए, हो सकता है ऐसे कई नाम हो, और अगर जाँच होती तो और भी नाम आते।
लेकिन मनोज जी, मुख्यमंत्री मनोज जी मुख्यमंत्री ने कल भी इस बात को कहा है कि प्रदेश के अधिकारी हैं, उनका विश्वास जनता में घट गया है, जनता उन पर विश्वास कम करने लगी है, अधिकारियों को अपना रवैया बदलना चाहिए। भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस की बात मुख्यमंत्री कहते हैं कि जो भी भ्रष्ट है उसको बख्शा नहीं जाएगा। वो यहाँ तक कहते हैं भ्रष्टों और बदमाशों के लिए कि उनको ज़मीन के नीचे दस फीट गाड़ दिया जाएगा या वो प्रदेश छोड़कर चले जाएं। फिर अधिकारियों का इतने हौसले कैसे बढ़ गए कि सरकार की चिट्ठी आने के बाद या सर केंद्र सरकार जहां इन्वॉल्व है वहां पर इस तरीके से नाम निकालने की कोशिश की जा रही है?
ठीक है, जाहिर सी बात है प्रभु जी कि अफसर जो है वो गुमराह करना चाह रहे हैं। एक उदाहरण देखिए आप, हनी ट्रैप का मामला है, उसमें कई सारे अधिकारियों के नाम आए, सबकी एंट्रियां मिली, सीसीटीवी फुटेज कुछ लोगों के मिले हैं और जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स जब्त हुए जिसकी रिपोर्ट है, जिसके बाद जांच एजेंसी कोर्ट से कहती है कि आरोपियों को भी इसकी रिपोर्ट ना दी जाए। तो वो आरोपी, जैसे एक, एक उदाहरण है हरभजन सिंह जो एफआईआर कराते हैं, लेकिन पुलिस उनके खिलाफ वो लड़की जिसकी जो जो उनको ब्लैकमेल कर रही थी, बकौल हरभजन सिंह कि उनको ब्लैकमेल कर रही थी, उसके साथ रेप होता है, वो माइनर होती है, तो कायदे से एक एफआईआर हरभजन सिंह के खिलाफ होना चाहिए रेप केस की और पास्को एक्ट में।
जी।
इसके बाद जांच करे पुलिस, लगता है कि ये गलत है तो उनको निकाल दे, लेकिन पुलिस उनके खिलाफ कोई एफआईआर नहीं करती है। कई सारे अधिकारियों के नाम आते हैं, इस एजेंसी पर सवाल उठते हैं, जो कमेटी बनती है उस पर सवाल उठते हैं, कुछ को ट्रांसफ़र हो जाता है, कुछ को वापस से लाया जाता है। तो ये पूरा जो घालमेल चल रहा है और आरोपियों को आप उसकी लिस्ट नहीं दे रहे हैं। क्यों नहीं दे रहे हैं? क्योंकि आपको पता है कि अगर वो जांच रिपोर्ट में पूरा जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स आपके पास एफएसएल की रिपोर्ट है, उसमें कई सारे अधिकारियों से बातचीत की पुष्टि हुई होगी, कई सारी और चीज़ें निकलेंगी।
जी।
तो आप अपने अफसरों को बचाने के लिए तो कानून में पचास लूप होल खोज लेते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि किसी और को निपटाना, अब हो ये रहा है कि इनमें से किसी अधिकारी ने नहीं कहा कि हमको गलत फंसाया है। हम उन 50-60 विधायकों की बात करें जिनके नाम पर एंट्री पाएगा, उनमें से एक ने भी इक्का दुक्का कर हम छोड़ दें, राजवर्धन दत्ती गांव और झुमा सोलंकी, इनको छोड़कर बाकी किसी ने नहीं कहा कि हमने पैसा नहीं लिया या हमारे नाम की गलत एंट्री है। इसका मतलब है कि ये जो कुछ है वो फेयर है। इसके बाद अगर आप एफआईआर नहीं कर रहे हैं, आप इसके नामजद उसकी जांच नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब है कि आपकी नीयत में खोट है।
चलिए ब्रजेश जी, राज्य सरकार ने जो चिट्ठी लिखी है शायद उसमें स्पष्ट उल्लेख किया गया है कि सीबीडीटी ने जिन लोगों के नाम बताए हैं या सीबीडीटी ने जो अपनी जांच रिपोर्ट दी है जिसमें जिनके नाम है, अधिकारियों के नाम, बाकायदा अधिकारी शब्द का प्रयोग किया गया है, उनके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कर जांच कराई जाए और सक्षम एजेंसी से कराई जाए। राज्य सरकार चाहे तो EOW से कराए या किसी और एजेंसी से कराए। राज्य सरकार ने EOW को ये चिट्ठी भेज दी, शायद चिट्ठी आपके पास भी है, तो क्या है इस, क्या सरकार ने उस चिट्ठी में कहीं कोई ऐसा लूपहोल छोड़ा था कि जिस वजह से EOW ने कदम उठाया?
नहीं प्रभु जी, चिट्ठी हम अपने दर्शकों को भी दिखा रहे हैं, उस चिट्ठी में ऐसा कोई लूप होल सरकार ने नहीं छोड़ा। पूरी रिपोर्ट उसके साथ लगाई है सीबीडीटी के माध्यम से जो चुनाव आयोग को पहुंची थी, चुनाव आयोग की वो पूरी सबूत प्रमाण और पूरी चिट्ठी के साथ उनको सौंपा है EOW को। उसमें कहा है कि विधि अनुसार कार्रवाई, और उसमें स्पष्ट निर्देश हैं कि चुनाव आयोग ने ये सिफारिश की है, इस आधार पर आप कार्रवाई करें और इसकी सक्षम विभाग से, सक्षम स्तर से मतलब पूरी अनुमति ले ली गई है। तो अब आप ये भी नहीं कह सकते हैं, EOW इससे भी नहीं बच सकता कि हम इन अधिकारियों के खिलाफ प्राथमिक जांच या एफआईआर करने के लिए, जांच करने के लिए सक्षम विभाग से अनुमति लेंगे, क्योंकि सरकार ने खुद अनुमति दे दी है। उसमें इस चिट्ठी में स्पष्ट लिखा है कि सक्षम स्तर पर हम अनुमति ले चुके हैं। अपने दर्शकों को भी हम वो चिट्ठी दिखा रहे हैं। आप देखिए कि पहले भी जब पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह का मामला आता है तो EOW प्राथमिक जांच करती है, प्राथमिक जांच में ही उनका नाम रहता है। और इससे पहले यदि सीबीआई भी नीरा राडिया वाला जो मामला आया और भी जितने मामले आए हैं तो पी जो दर्ज करती है, प्राथमिक इंक्वायरी जो करती है, प्राथमिक जांच हम जिसको कहते हैं, उसमें बाकायदा नामित करती है कि इन इनके खिलाफ ये प्रमाण मिले, इनकी जांच की जा रही और अन्य के खिलाफ।
जी।
और सीबीआई ने अपने जो डायरेक्टरों के खिलाफ भी ये नामजद भी दर्ज की है, अपने खुद के डायरेक्टरों के खिलाफ।
तो
ये एक बड़ा उदाहरण है।
जी।
तो ये दोहरा चरित्र है EOW का। EOW भी खुद ऐसा करती रही है, लेकिन इस मामले में चूंकि नहीं किया है कि बड़े स्तर के आईपीएस अधिकारी हैं और आईपीएस अधिकारी वहाँ पे इंचार्ज होते हैं और वो अपना ही विभाग है, एक तरह से पुलिस महकमे का ही विभाग है, वहाँ के ही अफसर रहते हैं। तो ये आईपीएस अधिकारियों, पुलिस अफसरों को बचाने के लिए ये उन्होंने, मुझे लगता है या सरकार को इस समझाइश दी हो या ये जताने की कोशिश की हो कि इसमें और भी अधिकारी, वो जो नेता आ रहे हैं उनको भी नामजद करना पड़ेगा, जबकि आयोग ने उन नेताओं को नामजद करने का नहीं कहा है।
ये ज्यादातर अधिकारी तो शायद EOW में पहले पदस्थ रहे हैं ना, इनमें से जिनके नाम आए।
इनमें से दो अधिकारी सुशोभन बनर्जी और अरुण मिश्रा, अरुण मिश्रा पूर्व एसपी रहे हैं, सुशोभन बनर्जी वहाँ पे एडीजी रहे हैं।
जी।
ये दो अधिकारी तो वहीं पदस्थ थे और अभी ही हटाया गया है इनको।
अरुण मिश्रा को तो अभी हटाया गया ये मामले का खुलासा होने के बाद। तो मुझे लगता है कि ये अधिकारियों की चाल है, अधिकारियों ने, EOW के अधिकारियों ने सरकार को गुमराह किया। हो सकता है कि मुख्यमंत्री के संज्ञान में ये मामला ना हो कि प्राथमिक जो दर्ज हुई है उसमें इनके नाम ही नहीं है, जबकि स्पष्ट निर्देश हैं। अब वो चुनाव आयोग को वो बता, बताएँगे, जो दो अधिकारी जाएँगे सीएस और एसीएस के, हमने EOW को भेज दिए, निश्चित तौर पर उन्होंने अपना काम कर दिया, EOW को भेज दिए। अब EOW को तलब कर सकता है चुनाव आयोग कि आपने क्या कार्रवाई की है, उनसे रिपोर्ट मांगी जा सकती है। हालाँकि अभी जो सीएस से रिपोर्ट मांगी उसमें यह भी दिया गया है कि आपने अब तक क्या कार्रवाई की उसकी आगे की रिपोर्ट हो, तो EOW से वो रिपोर्ट लेकर जाएँगे कि हमने प्राथमिक दर्ज कर ली है और इसकी जांच कर रहे हैं।
जी।
अब किसको नोटिस देंगे, सवाल यह भी उठता है प्रभु जी। यदि नामजद चारों अधिकारी होते तो उनको नोटिस दिया जाता और एक के बाद एक लिंक जोड़ी जाती कि उनने किन नेताओं को पैसे दिए हैं, किससे लिए हैं, तो आगे की कड़ी से कड़ी जुड़ती। अभी अंधेरे में तीर चलाएगी, मतलब एक तरह से नए सिरे से जांच करेगी EOW, इसमें सालों लगेंगे और ये एक तरह से गुमराह करने की दिशा में ही कदम है।
मनोज जी, जो सीबीडीटी ने चार वॉल्यूम की अपनी रिपोर्ट सौंपी है और लगभग हम कहें कि लगभग एक साल तक उसने इस मामले की जांच की है, लोकसभा चुनाव के दौरान दौरान का ये मामला है, उसके बाद ये आठ नौ महीने उनने अपना पूरी जांच की, उसके बाद इस रिपोर्ट को सौंपा है।
बिल्कुल।
कार्रवाई का अधिकार चूंकि इस तरीके के मामले में उसके पास ऐसा है नहीं, तो इसलिए उसने कहा कि इसमें पुलिसिया कार्रवाई भी की जाए, जो भी यदि सीबीआई से हो सकती है वहाँ से कराई जाए या राज्य सरकार अपने स्तर पर करे। और चूंकि ये चुनाव में लेन देन का मामला है कि अपने आप में एक अनूठा मामला है कि सरकारी अधिकारियों ने चुनावी फंड के लिए पैसा इकट्ठा करके किसी राजनीतिक दल के पास पहुंचाया, इसलिए चुनाव आयोग भी इसमें शामिल हो गया है। और चुनाव आयोग कह रहा है कि ये अपने स्तर पर कार्रवाई कीजिए, और आयोग जो चुनाव संबंधी जो कानून है उसके तहत अलग कार्रवाई की बात कर रहा है। तो क्या ये केवल अधिकारियों को बचाने का षड्यंत्र है, ये जो पूरा एक नेक्सस जो है चुनाव को लेकर अधिकारी और नेताओं का, उसको बचाने की कवायद दिख रही है?
प्रभु जी दोनों चीज़ें, मुझे लगता है नेक्सस की बात है, क्योंकि अधिकारियों को ये पता अगर हम फंसेंगे तो नेता भी फंसेंगे। हो सकता है इनमें से फिर, क्योंकि सार, ये सारे के सारे पुलिस ऑफिसर रहे हैं, बरसों बरस की इनकी सेवा हो गई है, तो सारे कानूनी दांव पे इनको पता है। इनको भी पता है कि अगर इनके खिलाफ एफआईआर होती है, गिरफ्तारी की नौबत आती है, तो इनमें से हो सकता है कुछ ऐसे हों जो कहें कि हम सरकारी गवाह बनने को तैयार और ये बताने को तैयार हैं कि पैसा किसके कहने पर लिया गया, किसके कहने पर किसको दिया गया, इसकी वसूली कैसे हुई है। और जैसा आपने बताया EOW ने चार वॉल्यूम की रिपोर्ट दी, यानी उसमें एक एक बारीकी से एंट्री जो हम चिट्ठी हम दर्शकों को बता रहे हैं, जिसमें साफ तौर पर लिखा है कि उस रेफरेंस लिखा और ये भी कहा है कि इसकी और कोई कॉपी अब हमारे पास नहीं है, पूरा डाटा हमने आपको पास भेज दिया है जो EOW को हमने भेज दिया और जो हमको दिल्ली से मिला है।
जी।
इसके बाद जो आप जिक्र कर रहे हैं नेक्सस की, तो आप मजे की बात देखिए, इसमें कई ऐसे विभाग हैं, जैसे महिला बाल विकास का जिक्र है, परिवहन का जिक्र है। तो महिला बाल विकास की स्थिति पूरे प्रदेश में सबको पता, कुपोषण की कितनी स्थिति है। मुख्यमंत्री लगातार कह रहे हैं कि कुपोषण के मामले खत्म किए जाएं, बच्चों का भविष्य का सवाल है, लेकिन अगर उनके पेट का पैसा कुपोषण के हिस्से में से अगर आप वसूली कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि ये विभाग से नहीं आया, ये आपने जो पोषण आहार तैयार कर रहे होंगे उनसे लिया होगा, परिवहन की बात करें जो सिंडिकेट है उससे लिया होगा, और भी तमाम सारे विधायकों जो है पैसा आया।
जी, पोषण आहार का पैसा राजनीतिक फंड में यूज हो गया।
अगर हम बात करें इसमें तो कई सारी जो है रेत से जुड़े मामलों को लेकर भी उसमें वसूली हुई है। तो हम देख रहे हैं कि सरकार ने पिछली बार रेत पॉलिसी बदल दी थी। आबकारी विभाग को लेकर बात करें तो सरकार ने आबकारी पॉलिसी में चेंज किया था, हालांकि ये सक्सेस नहीं हुआ क्योंकि सरकार चली गई। तो जाहिर सी बात है, ये नेक्सस इतना तगड़ा था जो उससे बाहर से जुड़े लोग थे, जिन्होंने पूरी सरकार से अपने मर्जी की पॉलिसी बनवाई, चाहे वो रेत की हो, चाहे माइनिंग की हो, चाहे वो पोषण आहार की हो। तो ये कितना बड़ा नेक्सस है आप इससे अंदाज लगाइए। और वही पॉलिसी के दम पर वो अपनी मर्जी की पॉलिसी बनवाते थे, पैसा इकट्ठा किया। और एक और चीज़ का जिक्र इसलिए ज़रूरी दर्शकों के लिए कि सीबीडीटी ने अपनी रिपोर्ट में यह भी कहा था कि कुछ अफसरों ने अपनी सरकारी गाड़ियों का इस्तेमाल इस काले धन को यहाँ से वहाँ करने में किया।
जी, परिवहन में यूज़ किया।
यानी कि चुनाव के समय जब सबको पता होता है कि चुनाव आयोग के निर्देश पर गाड़ियों की जांच होती है, करोड़ों रुपए की नकदी हमने देखा पकड़ी गई, जेवर पकड़ाते हैं, शराब पकड़ा जाती है, मादक पदार्थ, तो उस समय अगर ये ट्रांजैक्शन हुआ है तो इन सरकारी अफसरों की गाड़ी से, तो ये और गंभीर बात है कि अगर आप एक वसूली भी कर रहे हैं और सरकारी गाड़ियों से पैसा भेज रहे हैं तो आप तो ये एक नेक्सस हो सकता है ये अधिकारी, इनमें से कई अधिकारी कोई ऐसा हवाला रैकेट चला रहे हो इस प्रदेश में जो कि काला धन यहाँ से वहाँ ले जा रहे हों और एम पी जीरो थ्री या एम पी जीरो टू की गाड़ी देखते हैं कि इन गाड़ियों को कोई रोकता नहीं है।
एक नई बात ले आए आप।
तो ये एक बड़ा गंभीर सवाल ये भी है प्रभु जी। और हो सकता है कि सीबीडीटी ने अपनी रिपोर्ट में इसका भी जिक्र किया हो कि वो कौन अफसर है जिनकी गाड़ियों से पैसा दिल्ली ले गए हों, भोपाल से किसी और राज्य में ले गए हों, किसी प्रदेश किसी और शहर में ले गए हों। तो मुझे लगता है इसकी इस एंगल पर भी जांच होना चाहिए।
मनोज जी जो बात करें प्रभु जी, उसमें मैं आगे बताना चाहूँ, सीबीडीटी ने क्रिमिनल ऑफेंस के दर्ज करने का इसी एक आधार, ये भी एक आधार है उसमें बनाया, क्योंकि मुझे लगता है कि इस मामले में यदि नामित कर लेते प्राथमिक जांच में तो इन अधिकारियों को सस्पेंड करना पड़ता।
जी,
एक दो तरह की रिपोर्ट भेजी थी, मतलब रिपोर्ट एक ही भेजी थी आयोग ने, लेकिन दो निर्देश दिए गए थे, एक सरकार को दिया गया था, एक EOW में एफआईआर करने कहा था, एक केंद्रीय मंत्रालय को दिया गया था कि जो आईपीएस अधिकारी हैं इनके खिलाफ भी वो विभागीय जांच करें। आप देखिए कि दो दिन हो गए प्राथमिकी दर्ज हुए, लेकिन यदि ये नामित होते तो इनको सस्पेंड करना पड़ता, इनकी विभागीय जांच शुरू करना पड़ता। तो दो स्तर पर इनको बचाव किया जा रहा है। यदि नामित कर देते तो सस्पेंड होना ही करना ही पड़ता उनको, ये मजबूरी हो जाती कि उन पर आरोप हैं। यदि और फिर उनकी विभागीय जांच करना पड़ती, तो ये वो सस्पेंड से भी बचा लिया गया उनको, जिस तरह से अधिकारियों को बचाते आए हैं कि या तो वो नब्बे
लेकिन राज्य पुलिस सेवा के अधिकारी पर तो कार्रवाई राज्य सरकार कर सकती थी ना ब्रजेश जी, उनके खिलाफ क्यों कार्रवाई नहीं कर रही, उनको क्यों बचाने की कोशिश की जा रही है?
निश्चित तौर पे प्रभु जी, यदि राज्य पुलिस सेवा के एक अफसर पर कार्रवाई करना की तो बाकी के भी सवाल खड़ा होगा कि तीन अधिकारियों को कौन बचा रहा है। तो ये एक अधिकारी पे इसलिए कार्रवाई नहीं कर रही राज्य सरकार, बाकी तीन पे करेगी। यदि उनके भी नामजद हो जाते, नामित हो जाते प्रारंभिक रिपोर्ट में, जांच में, तो उनको तो सस्पेंड करना ही पड़ता। अभी तो क्या है, उनको पदस्थ बाकायदा सेवा में है, तो एक अलग प्रेशर है। यदि उनकी जांच कोई निचले स्तर का अधिकारी करता है, वो एडीजी स्तर के अधिकारी हैं, अभी तक एसआईटी नहीं बनाई जिसकी बात उठ रही थी। यदि कोई एसपी स्तर का अधिकारी या आईजी स्तर का अधिकारी उनकी जाँच करेगा तो सवाल कैसे करेगा उनको? वो जाके सलूट मारेगा अभी तक तो जब पद पे हैं वो, यदि सस्पेंड नहीं करोगे तो कोई पूछ नहीं सकता उनसे।
जी।
तो ये भी सवाल है, कैसे जाँच करोगे आप? जाँच की दिशा ही कैसे तय कर पाओगे?
एक और मज़ेदार चीज़ है प्रभु जी, छः महीने से वही मधु कुमार बाबू के पास कोई चार्ज नहीं है, यानी घर बैठ के वो तनख्वाह ले रहे हैं आरोपी होने के बाद भी।
जी।
संजय माने को भेजा गया है पुलिस सुधार में। तो आप सोचिए कि एक आईपीएस जिन पर इतना बड़ा चार्ज है, सीबीडीटी की रिपोर्ट में कि वो पैसा कलेक्ट कर रहे हैं अवैध रूप से, वो पुलिस सुधार करेंगे।
<laughs> ये बड़ा अजीब सा मामला है। या मनोज जी, जो ब्रजेश जी कह रहे हैं कि सीबीडीटी ने अब तक जो जांच की है उसको परे रखकर EOW अपने स्तर पर जांच करेगा, चूंकि जिस हिसाब से उसने अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की है, तो क्या आपको नहीं लगता कि इससे केंद्रीय एजेंसी और राज्य की एजेंसी के बीच में क्लैश बढ़ेगा? और दूसरा एक और इससे जुड़ा हुआ सवाल मेरा है, क्या ये कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश की जो वर्तमान भाजपा सरकार है, जिसको कहें हम शिवराज सरकार है, उसकी छवि पर बट्टा लगाने की कोई कोशिश या षड्यंत्र का हिस्सा तो नहीं है?
बिल्कुल निश्चित रूप से हो सकता है प्रभु जी। देखिए कल की जो बैठक का जिसमें आपने जिक्र किया था, उन्होंने एक चीज़ और कही थी मुख्यमंत्री ने कि जब मैं अफसरों को डांटता हूँ, उनके लिए कुछ कहता हूँ तो जनता ताली बजाती है। तो जनता में ये चीज़ें परसेप्शन एक बनता जा रहा है कि अधिकारी कैसे काम करते हैं। दूसरी एक बात है जो आपने कही, उससे जुड़ी एक और चीज़ देखिए, आप जाँच एजेंसी अपना काम करने की बात कर रही है, मुख्यमंत्री कह रहे हैं माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई की जाए, वो कोई भी माफिया हो, ताबड़तोड़ एक्शन हो रहा है। लेकिन एक ऐसे मामले में और EOW देखिए आप कैसे घेरे में, जैसे दो उदाहरण मैंने आपको बताए थे अभी कि ई टेंडरिंग हो गई, एक ये बीके कुठियाला के खिलाफ यही EOW जांच करती है, 500 सवाल किए जाते हैं लगातार, उनके खिलाफ वारंट जारी होता है, इनाम घोषित हो जाता है। जैसे ही निजाम बदलता है EOW उनको क्लीन चिट दे देता है। तो आप उसकी रिपोर्ट सार्वजनिक करिए कि आपने जांच में क्या बिंदु पाए, क्योंकि यही अधिकारी हैं जिन्होंने जांच की थी नामजद, यही अधिकारी हैं जिसमें उनको क्लीन चिट दे देते हैं।
जी।
तो आपने अगर इनाम घोषित किया है, इसका मतलब आपने जांच में कुछ ना कुछ पाया होगा। तो या तो तब आप गलत थे या तो अब आप गलत हो, या तो अब आप सही हो तो तब आप गलत थे। तो जाँच एजेंसियों की जो निष्पक्षता है वो वैसे ही सवालों के घेरे में है। तो ऐसी स्थिति में लगता है कि जब सीबीआई या ईडी अगर आगे पीछे हो सकता है, डर ये भी हो कि अगर आप जांच शुरू करते हैं, फिर चूंकि तार दिल्ली तक पहुंचे हैं, कई सारे और इनकम टैक्स से जुड़े मामले हैं, तो सीबी इसमें और सारे जो केंद्रीय विभाग है कि हो सकता है आगे जाके कोई कोर्ट में चला जाता।
ईडी।
आप देखिए दिग्विजय सिंह भी ये नहीं कहते कि मेरे नाम पे एंट्री गलत है, पैसे नहीं लिए हैं। कमलनाथ आज तक नहीं कहा कमलनाथ ने कि विधायकों को मैंने पैसे नहीं दिए, वो ये कहते हैं कि पिछली एंट्री जिनके नाम की उन पर भी एफआईआर हो।
हाँ, वो कहते हैं कि और भी नाम आने चाहिए बाकी लोगों के।
तो यानी सब कोई एक्सेप्ट कर रहा है सिवाय EOW के।
<laughs> ब्रजेश जी, सीबी सीबीडीटी ने अपना मामला चुनाव आयोग को भेजा क्योंकि चुनावी लेन देन का विषय है। हमारे सामने एक पुराना उदाहरण भी है कि जिसमें चुनाव आयोग ने, यदि हम कहें अभी जो नरोत्तम मिश्रा का एक मामला आया था चुनाव वाला, तो उसको लेकर काफ़ी सख्त रवैया अख्तियार किया था। तो क्या इस मामले यदि EOW सीबीडीटी की रिपोर्ट को नहीं मानती है जो कि चुनाव आयोग ने भेजी है, तो आयोग अपने स्तर पर इस मामले को किसी और एजेंसी को दे सकता है या और कोई एक्शन ले सकता है लीगल वो?
मुझे लगता है प्रभु जी ये मामला तो आयोग अपने एक स्तर पर कर चुका है कि उसको पास अधिकार नहीं है कि वो सीबीआई को दे दे। राज्य सरकार सीबीआई की सिफारिश कर सकती है या केंद्र या कोर्ट सिफारिश कर सकता है।
जी।
तो इस मामले में आयोग इतना जरूर चाहता है कि वो एक नाजीर बन, नजीर बनाना चाहता है इस मामले को, इसलिए जिस तरह से वो इसमें संज्ञान ले रहा है, वो रिपोर्ट मांग रहा है, तो वो बार-बार जिस तरह कोर्ट अप्रूवल रिपोर्ट मांगती है कि आपने क्या कार्रवाई की है अब तक की, वो बताइए। तो मुझे लगता है इसमें चुनाव आयोग बाकायदा निगरानी रखेगा, समय-समय पर रिपोर्ट लेगा कि आपने क्या किया है, और इसके बाद जैसी जांच आगे बढ़ेगी तो ईडी भी इसमें आ जाएगा, क्योंकि हवाला का लेन देन का मामला आया। और यदि ज़्यादा मामला तूल पकड़ता है, क्योंकि इसमें दोनों दलों के लोग मिले हुए हैं, जो कांग्रेस से भाजपा में आए हैं वो भाजपा की कमजोरी बन गए हैं।
जी।
इस कारण मुझे लगता है कि भाजपा इसमें कोई एक्शन तेजी से नहीं चाहती है कि अभी उसे तीन साल मध्य प्रदेश में सरकार में रहना है, और जिन लोगों के नाम आए हैं वो उनमें से तीन मंत्री भी हैं, तो जो वजह है उसके कारण ये मामले को अभी लटकाने की रणनीति रही होगी EOW के माध्यम से, क्योंकि कांग्रेस इसमें मांग नहीं कर सकती है कि सीबीआई की जांच करो, क्योंकि वो तो खुद ही फंसे हुए हैं, तो विपक्ष इसमें शांत है, सत्ता पक्ष के पास इसकी कमजोरी आ गई है, तो इस कारण EOW उसका फायदा उठा रहा है कि वो इन दोनों के उसमें खुद के अधिकारियों को भी बचाव कर रहा है कि अभी जांच तेजी से बढ़ेगी तो इन लोगों को भी आरोपी बनाना पड़ेगा।
जी।
निश्चित तौर पर जिस तरह से एंट्रियां हुई हैं, अधिकारियों के नाम आए हैं तो विधायकों के भी आए हैं, मंत्रियों के भी नाम आए हैं, तो वो भी आरोपी बनेंगे। अब चुनाव आयोग इसके बाद मुझे लगता है कि EOW को, के डीजी को तलब करेगा और उनसे रिपोर्ट मांगेगा, क्योंकि अभी सीएस और एसीएस तो बता देंगे कि हमने भेज दी है, सरकार ने, सरकार इस दिशा में कार्रवाई चाहती है, EOW इसकी जांच कर रहा है और आगे की कार्रवाई EOW करेगा।
जी।
तो इसके बाद मुझे लगता है निश्चित तौर पर चुनाव आयोग की जिस तरह से इस पर सख्ती दिखा रहा है, जिस तरह से नजर रखे हुए है, वो आगे जरूर डीजी EOW को तलब करेगा और उनसे आगे की रिपोर्ट लेगा।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद ब्रजेश जी और मनोज जी इस विषय पर चर्चा में भाग लेने के लिए और समझाने के लिए कि आखिर ये मसला किस दिशा में जा रहा है। लेकिन एक सबसे बड़ी बात यह है जो ANAADI TV अभी बता रहा है कि EOW ने इस पूरे मामले में जो सीबीडीटी की रिपोर्ट में जो नामजद आरोपी थे या जिन पर आरोप थे, उन अधिकारियों के खिलाफ प्राथमिकी न दर्ज कर अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की है। अब EOW अपनी जांच को किस दिशा में ले जाता है, क्या आगे इस पूरे मामले का होता है, ये तो आने वाला समय बताएगा। लेकिन जिस तरीके से ब्रजेश चौकसे जी ने बताया है कि हो सकता है चुनाव आयोग इस मामले में और सख्त रवैया अख्तियार करे। पाँच तारीख को चीफ सेक्रेटरी और एसीएस होम की वहाँ पर जो पेशी है उसके बाद हो सकता है कि EOW के डीजी को भी वहाँ पर तलब किया जा सके। तो ऐसा लगता नहीं है कि ये मामला यहीं पर शांत होगा। और अनादि खास खबर में बस इतना ही, और आप देखते रहिए ANAADI TV.